Hello everyone, welcome to the Alert Classes. Today topic is hyperconjugation. आज हम लोग hyperconjugation पर स्टडी करते हैं। तो hyperconjugation जो है वो ये है, hyperconjugation is a general stabilization interaction. It is involve delocalization of sigma electron. Sigma electron के डीलोकलाइजेशन पर होता है of C H bond of alkyl group directly attached to an atom with an sp2 hybridized or to an atom with an unshared p orbital. Hyperconjugation is a permanent effect. Second point जो है वो आपका ये है कि hyperconjugation परमानेंट इफेक्ट है। और यहाँ पर ये भी मेंशन किया गया है कि ये जो है sp2 hybridized carbon से अटैच जो कार्बन होता है या फिर उससे अटैच जो पी ऑर्बिटल होता है अनशेयर्ड, उस, उसके जो सिग्मा इलेक्ट्रॉन होते हैं वो पार्टिसिपेट करेंगे आपके hyperconjugation में। तो hyperconjugation कैसे होता है, कब होता है और क्यों होता है, इसको हम देखते हैं। देखते हैं hyperconjugation को। hyperconjugation पॉजिटिव चार्ज में कैसे होता है कार्बोकैटायन में। तो ये जो ये hyperconjugation है ये पॉजिटिव चार्ज है, यहाँ पर जो ये है वो C H three alkyl group attach है, यहाँ पर सी एच थ्री है और ये भी सी एच थ्री है। इसको टर्शरी कार्बोकैटायन कहते हैं, टर्शरी कार्बोकैटायन। तो ये जो कार्बन है ये एस पी टू हाइब्रिडाइज्ड है और इस कार्बन से अटैच जो कार्बन है वो आपका एस पी थ्री हाइब्रिडाइज्ड है, और ये वाला भी एस पी टू से अटैच जो कार्बन है वो एस पी थ्री, और यहाँ पर भी एस पी टू से अटैच जो कार्बन है ये एस पी थ्री है। तो hyperconjugation देखने के लिए हमें एस पी टू से अटैच्ड जो कार्बन है वो एस पी थ्री होना चाहिए। एस पी थ्री कार्बन पर जो हाइड्रोजन अटैच है, हाइड्रोजन अटैच है उसकी वजह से हमें hyperconjugation होता है हमारा। और ये जो हाइड्रोजन है वो three plus three plus three nine alpha hydrogen है, नाइन अल्फा हाइड्रोजन है हमारी, ये इन्हीं की वजह से hyperconjugation होगा। और ये जो कार्बोकैटायन है ये एस पी टू हाइब्रिडाइज्ड है। अगर आपको हाइब्रिडाइजेशन देखने में प्रॉब्लम हो रही है, आप समझ नहीं पा रहे हैं, तो मैं आपको एक बार हाइब्रिडाइजेशन का कॉन्सेप्ट बता देती हूँ। ट्रिक है ये, हाइब्रिडाइजेशन के कॉन्सेप्ट को ट्रिकी बेस पे समझते हैं। हाइब्रिडाइजेशन किसी भी कार्बन एटम में कैसे फाइंड आउट करते हैं, तो उसके लिए एक सिंपल सी ट्रिक है, तो आप इजीली समझ लीजिएगा। अगर हमारे पास फोर सिग्मा है, फोर सिग्मा है बॉन्ड है, वन टू थ्री, और इससे कार्बन से अटैच अगर वन और होता तो फोर होती सिग्मा, तो ये एस पी थ्री होगा।
और अगर हमारे पास थ्री सिग्मा है प्लस वन पाई है तो हमारे पास जो हाइब्रिडाइजेशन होगी वो सिग्मा की वजह से होती है, तो ये एस पी टू है। और अगर हमारे पास two sigma plus S P two है ये, और अगर हमारे पास two sigma plus two pi है तो ये हमारे एस पी हाइब्रिडाइज्ड होगा कार्बन एटम। तो हम लोग ये देखते हैं फोर सिग्मा है हमारे पास तो एस पी थ्री, तो ये जो कार्बन है इससे, इससे जो ओपन करके लिख देते हैं हम, एक हाइड्रोजन ये अटैच है, एक हाइड्रोजन ये और एक हाइड्रोजन ये है, और जो सिंगल बॉन्ड है वो वन टू थ्री फोर, तो फोर सिग्मा, ये सिग्मा बॉन्ड्स होते हैं तो फोर सिग्मा बॉन्ड है तो इसके हाइब्रिडाइजेशन एस पी थ्री है, और इसकी जो हाइब्रिडाइजेशन है one two three, three sigma bond है, पाई बॉन्ड को हम कैलकुलेट नहीं करेंगे, तो ये जो हाइब्रिडाइजेशन है इसकी एस पी टू हो जाएगी। तो इजीली हम ये समझ लेते हैं हाइब्रिडाइजेशन वाले कॉन्सेप्ट को। अब हम लोग ये देखते हैं कि जो कार्बोकैटायन है ये टर्शरी कार्बोकैटायन था, इसमें नाइन अल्फा हाइड्रोजन थे और इसमें HYPERCONJUGATION हो रहा था, सिग्मा इलेक्ट्रॉन का डीलोकलाइजेशन हो रहा था, सिग्मा इलेक्ट्रॉन का डीलोकलाइजेशन हो रहा था कम्प्लीटली। और जो सेकेंडरी कार्बोकैटायन है C plus C H three, ये भी सी एच थ्री है, यहाँ पर हाइड्रोजन है, तो ये जो पॉजिटिव चार्ज कार्बो कार्बन है ये एस पी टू हाइब्रिडाइज्ड है, क्योंकि इसमें one two three sigma sigma bonds है तो एस पी टू हाइब्रिडाइज्ड हुई, इससे अटैच कार्बन जो है वो एस पी थ्री है, ये भी एस पी थ्री है। इसमें जो अल्फा हाइड्रोजन है, इससे अटैच जो हाइड्रोजन है वो अल्फा हाइड्रोजन कहलाते हैं, इसमें सिक्स अल्फा हाइड्रोजन है टोटल, तो ये हमारी टर्शरी कार्बोकैटायन है। और फिर हम इसके बाद देखते हैं प्राइमरी कार्बोकैटायन। तो प्राइमरी कार्बोकैटायन से एक कार्बन अटैच है हमारी जो सी एच थ्री है, फिर हाइड्रोजन अटैच है, ये भी हाइड्रोजन अटैच है, तो ये वन डिग्री कार्बोकैटायन हो गया हमारा। और यहाँ पर ये जो कार्बन है वो भी एस पी टू है क्योंकि पॉजिटिव चार्ज है, पॉजिटिव चार्ज को काउंट नहीं करेंगे। One two three sigma bond है तो एस पी टू है, और इससे जो अटैच कार्बन है वो एस पी थ्री है और इस पर थ्री हाइड्रोजन है, थ्री अल्फा हाइड्रोजन है, यहाँ पर कोई कार्बन नहीं है। डायरेक्टली अटैच जो एडजेसेंट कार्बन है उस पर जो हाइड्रोजन अटैच होते हैं उसको काउंट करेंगे हम। यहाँ पर इस कार्बन से कोई कार्बन नहीं अटैच है और ये जो है ये भी कोई कार्बन अटैच नहीं है, यहाँ पर हाइड्रोजन है, यहाँ पर भी हाइड्रोजन है। तो ये जो है प्राइमरी कार्बोकैटायन, इसमें जो अल्फा हाइड्रोजन है वो थ्री है। अच्छा, जो HYPERCONJUGATION है वो जितने अल्फा हाइड्रोजन हो उतनी ही ज़्यादा होती है। तो जो नाइन अल्फा हाइड्रोजन है HYPERCONJUGATION टर्शरी कार्बोकैटायन में मोर है, उसके बाद सेकेंडरी कार्बोकैटायन है, फिर वन डिग्री कार्बोकैटायन में है। सबसे लीस्ट स्टेबल जो है, लीस्ट स्टेबल प्राइमरी कार्बोकैटायन है। जितना HYPERCONJUGATION होगा उतने ही अल्फा हाइड्रोजन होंगे, और जितने अल्फा हाइड्रोजन होंगे उतनी ही ज़्यादा स्टेबलाइजेशन होती है। स्टेबलाइजेशन हमारी एनर्जी को कम करती है। जितना ज़्यादा HYPERCONJUGATION होगा, HYPERCONJUGATION उतनी ही, उतना ही ज़्यादा स्टेबल कंपाउंड होगा हमारा। और अगर कोई कंपाउंड स्टेबल है तो वो न्यूट्रल स्पीशीज़ की तरफ जाएगा, और ये हमारा कैटायन है, पॉजिटिव चार्ज है। तो जो हमारे स्टेबल अगर स्पीशीज़ है वो हमारे न्यूट्रल कंपाउंड होता है, ना कि कोई चार्ज कंपाउंड है। यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज है तो ये लेस स्टेबल है as compare to neutral species. तो स्टेबल, स्टेबल होने के लिए इसे न्यूट्रल करना पड़ता है। तो न्यूट्रल कैसे होगा? इसमें इलेक्ट्रॉन का डिलोकलाइजेशन होगा, सिग्मा इलेक्ट्रॉन का डिलोकलाइजेशन, यहाँ से हाइड्रोजन का, ठीक है, ये वाला जो है। फिर इसके बाद ये वाला जो हाइड्रोजन है इसका भी हो सकता है, इसका भी हो सकता है। ऐसे डिलोकलाइजेशन ऑफ सिग्मा इलेक्ट्रॉन्स होंगे। हम कुछ ऑर्गेनिक कंपाउंड देखते हैं जिसमें HYPERCONJUGATION होता है या नहीं होता। तो हमारा जो ये फर्स्ट कंपाउंड है, कंपाउंड नंबर फर्स्ट, इसमें देखते हैं ये जो कार्बन है ये एस पी टू हाइब्रिडाइज्ड है, क्योंकि ये डबल बॉन्डेड कार्बन एटम है। ये जो एक बॉन्ड है ये पाई बॉन्ड और एक सिग्मा होता है। डबल बॉन्डेड जब भी कोई भी आपको बॉन्ड दिखे डबल बॉन्ड, तो एक उसमें पाई होगा और एक, एक सिग्मा होगा। और जो सिंगल बॉन्ड होता है वो तो सिग्मा बॉन्ड होते ही है, ये भी सिग्मा बॉन्ड है। और जो हम काउंट करते हैं बॉन्ड को वो वन टू थ्री, तो ये जो है हमारा कार्बन एस पी टू हाइब्रिडाइज्ड है। एस पी टू हाइब्रिडाइज से अटैच जो कार्बन है ये एस पी थ्री हाइब्रिडाइज्ड होना चाहिए, और ये एस पी थ्री हाइब्रिडाइज्ड ही है। और इससे अटैच जो हाइड्रोजन है वो अल्फा हाइड्रोजन होते हैं, तो अल्फा हाइड्रोजन की वजह से ही हमारा HYPERCONJUGATION होगा। तो ये जो अल्फा हाइड्रोजन है यहाँ पर हमारे पास थ्री अल्फा हाइड्रोजन है, ठीक है। तो इसमें हम ये देखते हैं कि इसमें हमारे पास HYPERCONJUGATION है या नहीं है। तो HYPERCONJUGATION इसमें थ्री अल्फा हाइड्रोजन की वजह से है, तो ये कंपाउंड जो है वो हमारा HYPERCONJUGATION शो करेगा। सेकंड कंपाउंड हम देखते हैं ये वाला, इसमें हम ये देखते हैं कि इसमें HYPERCONJUGATION है या नहीं है। तो ये जो हमारा कार्बन है यहाँ पर, ये वाला जो कार्बन ये एस पी टू है, और इससे अटैच जो कार्बन है ये वाला है, ये एस पी थ्री है। एस पी थ्री कार्बन एटम है ये हमारा। इसमें जो हाइड्रोजन प्रेजेंट है या नहीं है इस कार्बन में, तो इस कार्बन पे कोई भी हाइड्रोजन प्रेजेंट नहीं है, तो नो अल्फा हाइड्रोजन। तो यहाँ पर जो HYPERCONJUGATION जो है ये शो करेगा नहीं क्योंकि कोई भी अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, ठीक है। तो ये वाला sp2 से बराबर वाला एडजेसेंट कार्बन देखते हैं हम, ये sp3 है या नहीं है, ना कि ये वाला देखेंगे। ये वाला कार्बन है, ये कार्बन है, ये कार्बन को हम देखेंगे नहीं, इसी कार्बन को देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जो sp3 कार्बन है इस पर कोई भी अल्फा हाइड्रोजन नहीं है क्योंकि कार्बन की जो वैलेंसी है वो 4 होती है और ये 4 सेटिस्फाई हो रही है यहाँ पर 1 2 3 4, तो कोई भी हाइड्रोजन नहीं है। तो ये जो कंपाउंड हमारा HYPERCONJUGATION शो नहीं करेगा। अब हम कंपाउंड 3 को देखते हैं, ये HYPERCONJUGATION शो करेगा या नहीं। तो हम यहाँ पर ये देखते हैं, ये जो हमारा कार्बन है ये डबल बॉन्डेड कार्बन है, ये वाला, ये sp2 है और इससे अटैच जो कार्बन है एक ये वाला कार्बन और एक ये वाला कार्बन, ये sp3 है ये वाला कार्बन और इस पर 3 अल्फा हाइड्रोजन है। और यहाँ पर जो कार्बन प्रेजेंट है ये वाला, इस पर हाइड्रोजन है या नहीं, ये sp3 कार्बन है तो इसकी जो वैलेंसी है वो 3 है, तो जाहिर सी बात है यहाँ पर एक हाइड्रोजन होगा, बॉन्डेड हाइड्रोजन, तो ये sp3 कार्बन है। तो यहाँ पर हाइड्रोजन प्रेजेंट है और ये हाइड्रोजन भी अल्फा हाइड्रोजन है, तो एक ये अल्फा हाइड्रोजन और एक और ये 3 अल्फा हाइड्रोजन, टोटल हमारे पास इस कंपाउंड में 4 अल्फा हाइड्रोजन है। 4 अल्फा हाइड्रोजन होने की वजह से ये हमारा HYPERCONJUGATION शो करेगा, इस कंपाउंड में HYPERCONJUGATION प्रेजेंट है। तो ये शो कर रहा है हमारा HYPERCONJUGATION, ये वाला कंपाउंड शो कर रहा है, ये वाला कंपाउंड नहीं शो कर रहा क्योंकि sp3 कार्बन पर कोई भी हाइड्रोजन अटैच नहीं है। और ये जो कार्बन वो sp2 है, ये वाला भी कार्बन sp2 है। और इसके अलावा एक हमारा कंपाउंड और है टोलुइन, ये CH3, ये बेंजीन रिंग है आपकी। और ये जो कार्बन है यहाँ पर, ये, ये sp2 कार्बन है और इससे अटैच जो कार्बन है, इसके एडजेसेंट कार्बन जो है ये वाला, ये sp3 होना चाहिए और ये sp3 ही है। और इसमें हाइड्रोजन जो है इस पर अटैच्ड हाइड्रोजन 3 है, 3 अल्फा हाइड्रोजन। तो ये वाला कंपाउंड भी शो करेगा HYPERCONJUGATION, HYPERCONJUGATION ये वाला कंपाउंड भी शो करेगा, इसका नाम टोलुइन है, एरोमेटिक कंपाउंड है ये हमारा। ओके, अब हम लोग ये देखते हैं HYPERCONJUGATION का कॉज क्या है, कैसे होता है, ये देखते हैं हम लोग। अब हम लोग ये देखते हैं HYPERCONJUGATION होता कैसे है। तो HYPERCONJUGATION इस कंपाउंड में हो रहा है, ये हमारा पॉजिटिव चार्ज कैटायन है, कार्बन एटम है ये हमारा, और इस पे जो ये पी ऑर्बिटल है, ये वाला जो ऑर्बिटल है sp2 हाइब्रिडाइज्ड कार्बन एटम पर, ये पी ऑर्बिटल अनशेयर्ड है, अनशेयर्ड है और ये वैकेंट है, इसमें कोई कुछ भी इलेक्ट्रॉन नहीं है, एक भी इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट नहीं है। और ये जो है ये हमारा S P three hybridised carbon atom है, एक हमारा कार्बन का इलेक्ट्रॉन है यहाँ पर और यहाँ पर एक हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन है, तो यहाँ पर टू इलेक्ट्रॉन है। तो ये जो इलेक्ट्रॉन है वो यहाँ शिफ्ट हो जाएंगे, डीलोकलाइज्ड हो जाएंगे कम्प्लीटली। पी ऑर्बिटल में ये जो दो इलेक्ट्रॉन है वो कम्प्लीटली डीलोकलाइज्ड हो जाएंगे। तो ये जो शिफ्ट होगा तो यहाँ पर जो रेजोनेंस का स्ट्रक्चर बनेगा, hyperconjugation का स्ट्रक्चर जो बनेगा वो ये बनेगा। यहाँ पर ये जो दो इलेक्ट्रॉन है वो इस यहाँ शिफ्ट हो गए, तो ये सी डबल बॉन्ड, यहाँ पर सी, और यहाँ पर जो पॉजिटिव चार्ज है वो कैंसिल हो जाएगा। और यहाँ पर ये जो हाइड्रोजन है इसने अपने इलेक्ट्रॉन दिए, एक कार्बन ने अपने इलेक्ट्रॉन दिया है, तो यहाँ पर जो ये हाइड्रोजन यहाँ से अटैच था, ये वाला हाइड्रोजन यहाँ से अटैच था, तो ये बॉन्ड हटाकर यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, ये हाइड्रोजन एज it is रहेंगे hyperconjugation में। तो ये जो इलेक्ट्रॉन का डीलोकलाइजेशन हो रहा है कम्प्लीटली पी ऑर्बिटल में, इसकी वजह से ये जो हाइड्रोजन है इस पर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा और जो इलेक्ट्रॉन होगा वो यहाँ पर शिफ्ट हो जाएंगे। अच्छा, ये जो इलेक्ट्रॉन है यहाँ पर शिफ्ट हो क्यों रहे हैं? यहाँ पर इसलिए शिफ्ट हो रहे हैं, ये पॉजिटिव चार्ज को कम करना चाहते हैं, पॉजिटिव चार्ज को ये जो है कम करना चाहते हैं। पॉजिटिव चार्ज को कम करेंगे तो ये स्टेबलाइज्ड होगा, हमारा कंपाउंड मोर स्टेबल होगा। और हम hyperconjugation इसीलिए करते हैं स्टेबिलिटी के लिए। hyperconjugation जो है हम स्टेबलाइज्ड होने के लिए करते हैं किसी भी कंपाउंड को, क्योंकि वो स्टेबल रहेंगे तो ज़्यादा अच्छे रहेंगे। तो पॉजिटिव चार्ज इस इलेक्ट्रॉन की वजह से डिक्रीज़ हो रहा है और स्टेबिलिटी इंक्रीज़ हो रही है, कंपाउंड हमारा मोर स्टेबल हो रहा है, तो इसलिए ये hyperconjugation हो रहा है यहाँ पर। और फिर ये वाला हाइड्रोजन है, तो ये जो पॉजिटिव चार्ज है एस पी टू हाइब्रिडाइज से अटैच जो कार्बन था एस पी थ्री कार्बन, ये वाला, यहाँ पर ये वाला हाइड्रोजन भी पार्टिसिपेट कर सकता है। ये वाला जो हाइड्रोजन है वो कैसे पार्टिसिपेट कर सकता है? क्योंकि ये जो सिग्मा बॉन्ड है, सिग्मा बॉन्ड जो होता है वो सिंगल बॉन्ड होता है, ये रोटेट हो जाता है। जब ये रोटेट होगा किसी भी, किसी भी मतलब प्लेन में, एक सिंगल प्लेन होगा उसका, यहाँ पर जो हाइड्रोजन होगा और पी ऑर्बिटल होंगे, अनशेयर्ड पी ऑर्बिटल होंगे, तो उनका प्लेन और इसका प्लेन सेम होगा इस हाइड्रोजन का। तो ऐसे ही जब ये रोटेट होगा, ये वाला हाइड्रोजन इस तरह से रोटेट होगा, तो ये जो हाइड्रोजन होगा इसका प्लेन सेम होगा। फिर ये हाइड्रोजन जब रोटेट होगा, ऐसे करके रोटेशन होता है सिग्मा बॉन्ड का, तो ये और पी ऑर्बिटल सेम प्लेन में आएंगे, तो इजीली डीलोकलाइजेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन होगा, तो ये वाला हाइड्रोजन भी पॉजिटिव चार्ज बना सकता है।
एच पॉजिटिव ये वाला इंटर कन्वर्टेबल है, ऐसे ये वाला भी इंटर कन्वर्टेबल है, ये भी अपने इलेक्ट्रॉन डिलोकलाइज्ड करेगा, ये भी अपने इलेक्ट्रॉन डिलोकलाइज्ड कर लेगा। तो इसीलिए हम यहाँ पर थ्री अल्फा हाइड्रोजन कहते हैं। तीन अल्फा हाइड्रोजन जो है वो तीनों ही पार्टिसिपेट कर रहे हैं डिलोकलाइजेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन में, तो इसीलिए ये वाला हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन एक दूसरे में इंटर कन्वर्टेबल है, ठीक है। तो यहाँ पर जो HYPERCONJUGATION होगा वो थ्री अल्फा हाइड्रोजन। अगर हाइड्रोजन किसी भी कंपाउंड में मोर होंगे तो मोर HYPERCONJUGATION शो करेंगे और मोर स्टेबलाइजेशन होगा, क्योंकि पॉजिटिव चार्ज है वो लेस होता जा रहा है, क्योंकि यहाँ के इलेक्ट्रॉन यहाँ पर आ रहे हैं। ओके, तो पॉजिटिव चार्ज लेस हो रहा है और स्टेबलाइजेशन मोर हो रही है, तो यहाँ पर ये होगा। इसके अलावा ये जो है अगर ये रोटेट करेगा सिग्मा बॉन्ड तो ये पॉजिटिव आ जाएगा। फिर अगर ये नहीं होगा तो यहाँ पर ये हट के ये वाला हाइड्रोजन भी पार्टिसिपेट करेगा, तो यहाँ पर ये पॉजिटिव चार्ज आएगा, क्योंकि इसके इलेक्ट्रॉन जाएंगे यहाँ पर इस बॉन्ड के फॉर्मेशन में, पाई बॉन्ड के फॉर्मेशन में। और पाई बॉन्ड का जो फॉर्मेशन हो रहा है, पाई बॉन्ड का फॉर्मेशन वो ऑर्बिटल के लेटरल ओवरलैपिंग से हो रहा है। सिग्मा सिग्मा जो होता है वो है, वो हेड ऑन होता है, और जो पाई होता है वो लेटरल ओवरलैपिंग से हो रहा है, ऐसे करके लेटरल ओवरलैपिंग से हो रहा है आपका। तो ये जो है वो सेम प्लेन में, इसीलिए इजीली डीलोकलाइजेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन हो रहा है। इलेक्ट्रॉन इजीली एक, एक ही प्लेन में आराम से इधर से इधर शिफ्ट हो रहा है, तो यहाँ पर डबल बॉन्ड कैरेक्टर आ रहा है। तो इंटर कन्वर्टेबल ये दोनों ही स्ट्रक्चर हैं। इसके, इसके और तीन और बन सकते हैं, क्योंकि हाइड्रोजन एक ये हो सकता है, ये हो सकता है, एक ये हो सकता है। इसी तरह अब हमको ये पॉजिटिव चार्ज ना देकर पाई बॉन्ड दे दिया और यहाँ पर सिग्मा इलेक्ट्रॉन दे दिए, सिग्मा बॉन्ड दे दिए, तो हमारा जो शिफ्ट होगा वो सिग्मा टू पाई होगा इस वाले कंपाउंड में। तो यहाँ पर जो ये सिग्मा है इससे यहाँ पर शिफ्ट होगा, और यहाँ पर जो ये है ये पाई वो यहाँ हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर वैलेंसी फाइव हो रही थी, ठीक है। तो ये यहाँ पर तो इंटर कन्वर्टेबल जो हमारा कंपाउंड स्पीशीज़ बनेगी वो यहाँ इस कार्बन पे नेगेटिव चार्ज, यहाँ पर एच थ्री आ जाएगा, और ये जो कार्बन है यहाँ पर डबल बॉन्ड, ये सी है, इस ये जो बॉन्ड है हमारा ये वाला, इसने अपने दोनों इलेक्ट्रॉन यहाँ पर दे दिए, तो ये एच पॉजिटिव बन जाएगा, यहाँ पर एच, यहाँ पर एच, और यहाँ पर जो हाइड्रोजन है ये वाला हाइड्रोजन ये भी पॉजिटिव चार्ज बना लेगा एच पॉजिटिव, ये भी एच पॉजिटिव बना लेगा, क्योंकि ये दोनों भी अपने इलेक्ट्रॉन दे सकते हैं। तो ये वाला कंपाउंड और ये वाला कंपाउंड, इसमें अल्फा हाइड्रोजन थ्री थे, ठीक है, और इसमें अल्फा हाइड्रोजन जो है एस पी टू से अटैच्ड एस पी थ्री कार्बन पे अल्फा हाइड्रोजन है, यहाँ पर भी थ्री है, थ्री अल्फा हाइड्रोजन, तो दोनों ही HYPERCONJUGATION शो करेंगे। और यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र है, सिग्मा इलेक्ट्रॉन्स का जो ट्रांसफ़र है वो सिग्मा टू पाई हो रहा है, सिग्मा टू पाई हो रहा है यहाँ पर। और जो पाई टू सिग्मा है, क्या ये भी हो सकता है, ये क्वेश्चन पूछा जाएगा कि सिग्मा टू पाई हो रहा है तो पाई टू सिग्मा भी हो सकता है, तो आंसर है यस, पाई टू सिग्मा भी हो सकता है। वो कहाँ होगा, अगर हाइड्रोजन की जगह कोई हेलोजन ग्रुप अटैच्ड होगा, फॉर एग्जांपल फ्लोरीन है, क्लोरीन है, ब्रोमीन, आयोडीन है, ये अटैच्ड है तो पाई टू सिग्मा होगा, रिवर्स होगा आपका, ठीक है। वो भी देखते हैं अब हम। तो सिग्मा टू पाई जो हमारा HYPERCONJUGATION है वो इस तरह है, ये हमारा सिग्मा बॉन्ड है, ये पाई बॉन्ड है, तो यहाँ से जो ये वाला बॉन्ड है ये यहाँ शिफ्ट होगा और ये वाला जो बॉन्ड है वो यहाँ शिफ्ट हो जाएगा, तो हमारा जो स्ट्रक्चर बनेगा वो ऐसा बन जाएगा। ये हमारा टोलुइन है, ये ऐसे ही रहेंगे और यहाँ पर जो ये शिफ्ट हुआ है यहाँ पर नेगेटिव चार्ज आ जाएगा और यहाँ पर सी ए, ये एच, ये एच, और यहाँ पर जो ये वाला हाइड्रोजन था ये पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक है। तो ये वाला जो हाइड्रोजन है इसमें बॉन्ड एब्सेंट हो जाता है, ये वाला जो हाइड्रोजन है, ये हाइड्रोजन अगर पार्टिसिपेट करेगा तो यहाँ पर बॉन्ड ख़त्म हो जाएगा, ये एच प्लस बना लेगा। यहाँ पर जो ये बॉन्ड है ये भी एच प्लस बना लेगा क्योंकि ये अपने इलेक्ट्रॉन इसमें डिलोकलाइज्ड कर देते हैं। तो ये जो है इफेक्ट HYPERCONJUGATION है, इसको नो, नो बॉन्ड रेजोनेंस कहेंगे क्योंकि इसमें बॉन्ड एब्सेंट होता है, रेजोनेंस कहेंगे, नो बॉन्ड रेजोनेंस। और इसको एक इफेक्ट और कहेंगे जो कि साइंटिस्ट के नाम पर है, इसको कहेंगे बेकर नाथन इफेक्ट। और आपको ये तो पता ही है ये एक परमानेंट इफेक्ट है, बेकर नाथन इफेक्ट है, नो बॉन्ड रेजोनेंस है क्योंकि बॉन्ड एब्सेंट हो जाता है। ये अपने हाइड्रोजन के पास कोई भी इलेक्ट्रॉन नहीं होता, ये अपने इलेक्ट्रॉन और ये कार्बन के इलेक्ट्रॉन इधर शिफ्ट कर देता है, तो यहाँ पर नेगेटिव चार्ज आ जाएगा। इसी तरह ये हाइड्रोजन अगर शिफ्ट करेगा तो नेगेटिव चार्ज आएगा ऑर्थो एंड पैरा पोजीशन पे, ये ऐसे इंटर कन्वर्टेबल होगा, तो एक जो बनेगा एक स्ट्रक्चर वो ऐसे बन जाएगा, यहाँ पर नेगेटिव चार्ज आएगा और ये ऐसे ही रहेगा, यहाँ पर एच, यहाँ एच, ये पॉजिटिव चार्ज, यहाँ बॉन्ड, यहाँ बॉन्ड, इसी तरह यहाँ पर एक नेगेटिव चार्ज आएगा अगर ये यहाँ आएगा तो ऑर्थो ऑर्थो, ये ऑर्थो पोजीशन है और ये पैरा पोजीशन पे नेगेटिव चार्ज आएगा यहाँ पर। और कोई भी अगर नेगेटिव चार्ज है तो वो इलेक्ट्रॉन रिच होता है और इस पर इलेक्ट्रोफाइल अटैच करेगा। अगर आप रिएक्शन मैकेनिज्म पढ़ेंगे आगे तो आपको इजीली आप आइडेंटिफाई कर लेंगे कि इस पोजीशन पे अटैच होगा इलेक्ट्रोफाइल, इस पे अटैच होगा और इस पे अटैच होगा, ऑर्थो एंड पैरा पोजीशन पे। तो ये जो स्ट्रक्चर है टोलुइन का वो इस तरह होता है, ठीक है। तो ये जो इसमें जो सिग्मा टू पाई है, इसमें सिग्मा टू पाई है वो डिलोकलाइजेशन होता है, और रिवर्स HYPERCONJUGATION है उसमें पाई टू सिग्मा डिलोकलाइजेशन होता है इलेक्ट्रॉन का, पाई टू सिग्मा। तो यहाँ पर जो कार्बन है, यहाँ कार्बन है, यहाँ पर हाइड्रोजन अटैच थे, इसकी जगह आप हेलोजन लगा दीजिए। हेलोजन लगाते ही F C L B R I pi to sigma delocalization of electron हो जाएगा। तो यहाँ पर जो क्लोरीन है, ये क्लोरीन या फ्लोरीन या ब्रोमीन आयोडीन होते, तो यहाँ पर जो क्लोरीन है मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है as compare to carbon, carbon जो वो लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव है। तो ये जो इलेक्ट्रॉन है वो यहाँ शिफ्ट हो जाएंगे क्लोरीन की तरफ, और जो ये पाई है वो यहाँ शिफ्ट होगा। पहले पाई का शिफ्ट होगा, फिर ये वाला जो इलेक्ट्रॉन होंगे वो क्लोरीन की तरफ शिफ्ट हो जाएंगे। तो जो इस, इसकी इंटर कन्वर्टेबल स्पीशीज़ बनेगी वो ये बनेगी। ये बॉन्ड तो ऐसे ही रहेंगे, ये जो है ये डबल हो जाएगा, यहाँ पर ये, ये सी एल पॉजिटिव हो जाएगा, यहाँ पर सी एल, ये सी एल, और यहाँ पर जो ये यहाँ आया था ये डबल बॉन्ड है, यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। तो यहाँ पर न्यूक्लियोफाइल अटैच होगा यहाँ पर किसी भी रिएक्शन मैकेनिज्म में। और ये ऑर्थो एंड पैरा पोजीशन है, इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंट शो करेगा पॉजिटिव चार्ज, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है। तो ये जो स्पीशीज़ है इसमें सी एल, ये वाली, ये वाली, ये सब रिवर्स HYPERCONJUGATION शो करेंगे। ओके, अब हम लोग ये देखते हैं, कुछ क्वेश्चंस देखते हैं कि किस तरह HYPERCONJUGATION होगा और ज़्यादा होगा। तो हमने यहाँ पर सिग्मा टू पाई देख लिया था, अब पाई टू सिग्मा भी देख लिया, रिवर्स HYPERCONJUGATION भी देख लिया। अब ये क्वेश्चन है सी डबल बॉन्ड सी, तो यहाँ पर सी एच थ्री अटैच है, ये एक alkyl group C H three है, यहाँ पर ये भी सी एच थ्री है और ये भी है, ये कंपाउंड आपका ए हो गया। और ये जो है वो एक सी एच थ्री ये है, यहाँ पर ये एच अटैच्ड है, ये सी एच थ्री है और यहाँ पर ये एच थ्री है, ये बी कंपाउंड हो गया। तो इसमें ये बताना है कि किस में HYPERCONJUGATION ज़्यादा होगा, कौन सा कंपाउंड HYPERCONJUGATION ज़्यादा शो करेगा। तो यहाँ पर जो ये कार्बन है ये एस पी टू है, क्योंकि डबल बॉन्डेड कार्बन है, यहाँ पर ये भी एस पी टू है, और ये जो कार्बन है ये एस पी थ्री है। तो इससे जो अटैच्ड हाइड्रोजन होंगे थ्री, ये थ्री सिक्स हो गए, और एस पी टू से अटैच जो कार्बन है उस पर जो हाइड्रोजन होंगे वो ये नाइन हो गए और ये ट्वेल्व हो गए। तो टोटल अल्फा हाइड्रोजन यहाँ पर ट्वेल्व है।
और यहाँ पर भी देख लेते हैं कितने अल्फ़ा हाइड्रोजन है हमारे। तो यहाँ पर जो अल्फ़ा हाइड्रोजन है वो एस पी टू से अटैच्ड कार्बन एस पी थ्री, और यहाँ पर जो अल्फ़ा हाइड्रोजन है वो थ्री अल्फ़ा हाइड्रोजन है। यहाँ पर भी थ्री है, यहाँ पर भी थ्री है, तो टोटल कितने हो गए हमारे पास? नाइन, नाइन अल्फ़ा हाइड्रोजन है हमारे पास। तो जो स्टेबिलिटी ज़्यादा शो करेगा, मोर HYPERCONJUGATION शो करेगा जो हमारा, वो करेगा ए, क्योंकि इसमें ट्वेल्व अल्फ़ा हाइड्रोजन है और इसमें नाइन अल्फ़ा हाइड्रोजन है, तो हमारा जो HYPERCONJUGATION शो करेगा ए ज़्यादा करेगा एज़ कंपेयर टू बी। ये हमारा आंसर हो जाएगा इसमें। ओके, तो हमने ये HYPERCONJUGATION के ये यहाँ पर कॉन्सेप्ट फाइंड आउट कर लिए हैं कि क्यों होता है, कैसे होता है। अब हम लोग ये देखते हैं कि हमारा HYPERCONJUGATION इंडक्टिव से कैसे डिफरेंट है। और अगर हमें इंडक्टिव दिया है, HYPERCONJUGATION दिए हैं क्वेश्चन में, तो हम इंडक्टिव को प्रायोरिटी देंगे या फिर HYPERCONJUGATION को प्रायोरिटी देंगे, इन दोनों में से किसको हम लोग प्रायोरिटी देंगे, तो हम लोग ये देखते हैं। HYPERCONJUGATION एंड इंडक्टिव से रिलेटेड क्वेश्चंस देखते हैं जिसमें इसमें कंपेयर हो, comparing question of inductive and HYPERCONJUGATION। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है ये हमारा कार्बोकैटायन के ऊपर, टर्शरी कार्बोकैटायन है, ये सेकेंडरी कार्बोकैटायन है एंड ये प्राइमरी कार्बोकैटायन है। ये टर्शरी है, ये सेकेंडरी कार्बोकैटायन है और ये प्राइमरी कार्बोकैटायन है। तो इसमें HYPERCONJUGATION जो होगा वो मैंने आपको पहले भी बताया है, जो HYPERCONJUGATION ज़्यादा होगा, जितने एल्काइल ग्रुप मोर होंगे उतना ही HYPERCONJUGATION होगा, मतलब अल्फा हाइड्रोजन ज़्यादा होंगे उतना ही HYPERCONJUGATION होगा। तो टर्शरी में ज़्यादा होगा, सेकेंडरी में ज़्यादा होगा, फिर उसके बाद टर्शरी में होगा, फिर सेकेंडरी में सबसे कम वन डिग्री में, ठीक है, प्राइमरी में। अब हम लोग ये देखते हैं कि ये तो HYPERCONJUGATION का है, और अगर इंडक्टिव की बात की जाए तो इंडक्टिव इफेक्ट जो है प्लस आई इफेक्ट है सी एच थ्री का, यहाँ पर भी सी एच थ्री, ये भी अल्काइल ग्रुप है ये सब। तो यहाँ पर जो इंडक्टिव इफेक्ट है वो प्लस आई इफेक्ट है, यहाँ पर प्लस आई की वजह से, तो इसमें मोर होगा, सबसे ज़्यादा इसमें होगा, फिर इसमें होगा, फिर सबसे कम इसमें होगा। तो दोनों का ही जो, दोनों का ही सीक्वेंस जो आ रहा है वो सेम आ रहा है ऑर्डर। तो इंडक्टिव की वजह से भी इस साइड ज़्यादा होगा और HYPERCONJUGATION की वजह से भी यही ऑर्डर होगा। ये इंडक्टिव का ऑर्डर है और HYPERCONJUGATION का जो ऑर्डर है वो सेम है, HYPERCONJUGATION। तो इस क्वेश्चन में तो प्रॉब्लम होगी नहीं देखने में, क्योंकि दोनों का ही सेम है, इ-, इधर की तरफ इंक्रीज हो रहा है ऑर्डर। अब हम लोग क्वेश्चन ये वाला देखते हैं। अब इसमें इंडक्टिव होगा या HYPERCONJUGATION होगा, दोनों में से कौन से होंगे और सीक्वेंस क्या होंगे, और अगर दोनों हो रहे हैं तो उसमें जो प्रायोरिटी है वो हम किसको देंगे, HYPERCONJUGATION को प्रायोरिटी देंगे या फिर हम इंडक्टिव को दे देंगे, ये हम देखते हैं। तो जो हमारा C H three, C H three, C H three है, ये इसमें नाइन अल्फा हाइड्रोजन है, ये सब इसके आइसोटोप हैं, ठीक है। ये डी है ड्यूटेरियम है, ये ट्राइटियम है, तो ये सब हाइड्रोजन के आइसोटोप हैं। तो इंडक्टिव जो है वो सबसे ज़्यादा, इंडक्टिव का जो ऑर्डर है, इंडक्टिव जो होगा वो सबसे ज़्यादा है ट्राइटियम में, फिर ड्यूटेरियम में, फिर हाइड्रोजन में, ये ऑर्डर है। सबसे ज़्यादा ट्राइटियम में होगा, फिर ड्यूटेरियम में, फिर आपका ये हाइड्रोजन में, तो इसका ऑर्डर ये होगा। तो यहाँ ऐसे इंक्रीज होगा इंडक्टिव इफेक्ट, ये हमारा इंडक्टिव इफेक्ट का ऑर्डर है। अब हम लोग ये देखते हैं कि हमारा जो HYPERCONJUGATION है उसका सीक्वेंस क्या होगा, वो किस तरह होगा। तो HYPERCONJUGATION देखने के लिए हमें सी एच जो बॉन्ड होता है, ये जो बॉन्ड है ये इजीली ब्रेक हो जाएगा, इजीली ब्रेक होगा तो इसका HYPERCONJUGATION भी मोर होगा, जल्दी से HYPERCONJUGATION में अपने इलेक्ट्रॉन को डिलोकलाइज्ड कर लेगा, हेल्पफुल होगा HYPERCONJUGATION में। तो ये हमारा जो सिग्मा इलेक्ट्रॉन है ये डिलोकलाइज्ड इजीली होंगे। अगर ये हाइड्रोजन का बॉन्ड ब्रेक हुआ तो जिसका बॉन्ड इजीली ब्रेक हो, बॉन्ड ब्रेक इजीली, वो HYPERCONJUGATION में पार्टिसिपेट करेगा ज़्यादा, HYPERCONJUGATION उसमें होगा मोर, मोर होगा उसमें। और इसका जो बॉन्ड है सी डी का, सी टी का, ये मुश्किल से टूटेंगे, सी डी का और मुश्किल से टूटेगा, सी टी का और ज़्यादा एनर्जी देना पड़ेगी तब टूटेगा। और सी एच का बॉन्ड जो है वो इजीली ब्रेक हो जाएगा और HYPERCONJUGATION में पार्टिसिपेट भी जल्दी कर ले, कर लेंगे इसके इलेक्ट्रॉन। तो इसका जो ऑर्डर है वो सी एच का सबसे ज़्यादा है। तो HYPERCONJUGATION का जो ऑर्डर है वो ऐसे है, इंडक्टिव का ऐसे था क्योंकि टी थ्री का इंडक्टिव इफेक्ट मोर है D as compare to H, तो टी का है फिर डी का फिर एच का, इंडक्टिव का ये ऑर्डर था। HYPERCONJUGATION का ये है, सी एच थ्री का सबसे ज़्यादा HYPERCONJUGATION शो करेगा, फिर सी डी थ्री करेगा, फिर सी टी थ्री करेगा। तो HYPERCONJUGATION का ये ऑर्डर होगा। अब क्वेश्चन में ये बात गौर करने की है कि हम इंडक्टिव को प्रायोरिटी देंगे या फिर HYPERCONJUGATION को, हम किसके हिसाब से अपना क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो जो हम फर्स्ट प्रायोरिटी देंगे, फर्स्ट प्रायोरिटी देंगे हम, प्रायोरिटी जो देंगे हम वो देंगे इंडक्टिव, ये जो HYPERCONJUGATION है हमारा, हम लोग देंगे HYPERCONJUGATION को। उसके बाद हम लोग प्रायोरिटी जो देंगे, लीस्ट प्रायोरिटी जो देंगे वो इंडक्टिव को देंगे।
तो HYPERCONJUGATION के हिसाब से हम अपना क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो हमारा जो ऑर्डर होगा HYPERCONJUGATION के अकॉर्डिंग होगा। HYPERCONJUGATION इसमें मोर है क्योंकि इसके जो हाइड्रोजन और कार्बन के बीच का बॉन्ड है वो इजीली ब्रेक होगा, तो मोर HYPERCONJUGATION शो करेगा। फिर उसके बाद ये शो करेगा, सबसे जो कम शो करेगा वो ये करेगा। तो हम HYPERCONJUGATION के हिसाब से आंसर देंगे। फिर उसके बाद हम इंडक्टिव देंगे। जब हमें HYPERCONJUGATION शो नहीं होता, इसमें कोई भी HYPERCONJUGATION कॉन्सेप्ट नहीं लगता, तो हम लोग इंडक्टिव देखते। तो यहाँ पर हम यहाँ पर ये जो क्वेश्चन सॉल्व करेंगे वो HYPERCONJUGATION के अकॉर्डिंग करेंगे। और जो हमारा जो ये HYPERCONJUGATION है, इसमें मैंने आपको बताया था कि इसमें जो इलेक्ट्रॉन का सिग्मा इलेक्ट्रॉन का डीलोकलाइजेशन होता है, डीलोकलाइजेशन होता है वो कम्प्लीटली होता है, कम्प्लीटली होता है पूरी तरह से। और जो इंडक्टिव है, ये आपका इंडक्टिव, इसमें जो डीलोकलाइजेशन ऑफ सिग्मा इलेक्ट्रॉन है, इसमें भी सिग्मा इलेक्ट्रॉन का डीलोकलाइजेशन होता है, इसमें पार्शियल डीलोकलाइजेशन होता है। पार्शियल मतलब इलेक्ट्रॉन थोड़ा शिफ्ट होते हैं एक एटम की तरफ, पूरी तरह से अगर शिफ्ट हो गए तो वो आयन बना लेंगे, आयन का फॉर्मेशन कर लेंगे। तो ये पार्शियल शिफ्ट होते हैं, पार्शियली डीलोकलाइजेशन ऑफ सिग्मा इलेक्ट्रॉन। और रेजोनेंस में जो डीलोकलाइजेशन होता है वो पाई इलेक्ट्रॉन्स का होता है, उसमें सिग्मा इलेक्ट्रॉन्स नहीं होते, उसमें पाई इलेक्ट्रॉन का डीलोकलाइजेशन होता है रेजोनेंस में। ओके।